नमस्कार वडोदरा न्यूज नेटवर्क मां आपनू स्वागत छे ने आजे छे असाडी बीज आजना दीवसे जगतना नात जगन नात भाई बलराम ने बहन सुबद्रा साथे नगरनी यात्राय निकडे छे परंतु कोरोना संकडना कारणे आवखते जे रत यात्रा छे ते ने रद करवामा आवी छे परंतु भगवान रत मा बिराज मा जरूर थासे परंतु ते मंदिर ना प्रांगन मा ज रत यात्रा करवामा आवसे खुबज ओचा जे भक्तों छे तेमनी हाजरी मां मंदिर ना जे प्रसांसनिक जे लोकों छे तेमनी मोचुदगी मां मात्र आ रत यात्रा काड़वा मां आवसे सोशल डिस्टंसिंग नूँ खूब ध्यान राकवा मां आवसे कोरोना संकटना कारणे समगर देश मां जे रिजरत यात्रा नूँ आयोचन करवा मां आवे चे जगनात पूरी होए के पची अमदावाद नी यात्रा होए के पची वडोधरा इसकोन मंदिर द्वारा जी यात्रा काड़वा मां आवे चे तेने पन रद करवा मां आवी चे परंतु जे परंपरा जाडवा माटे मंदिर ना प्रांगण माज आ यात्रा काडवा मां आवसे पूरी नी वाद करिये तो पूरी मां सर्वोच दालत मां जे फरीती पिटी संदाकल थाईती त्यार बाद तेमने खूबज ओचा लोको नी साथे परवांगी आपी देवा मां आवी छे परंतु खूबज ध्यान राखी ने आ यात्रा काडवी पर से मोटी संक्या मा लोको त्यां आए कत्रीत नई थाई गणा गणी बधी सुचनाओनी साथे कड़क पालन साथे भगवान रत पर विराजमान थैने नगर यात्राए निकर से वडोधरानी वाद करिये तो इसकोन मंदिर मां पन तड़ा मार तैयारियों सरू छे अमना थोड़ी कजवार मा भगवान जगनात बहन सुबद्रा अने भाई बलराम साथे अविसाड रत मा विराजमान थैसे अने मंदिर ना प्रांगण माज आ नगर यात्राए भगवान निकर से अने त्यार भाज तेवो नीज मंदिरे जसे आजना संपूर्ण कारिकरम पर त्याना जे संतों छे महंतों छे तेवोसु कई रहा छे तेपन सामबढ़िये इसके पीछे पुराणिक इतिहास है कि क्रिश्ण जब ब्रिंदावन से मत्वुरा आये और मत्वुरा से द्वारिका चले गे उसका जब ब्रिंदाव आपस नहीं आये तो साभाविग है जो स्वजन होते उनके प्रतिस्थने होता है तो जब क्रिश्ण ग्रहन के समय सब परिवार द्वारिका वासी सब लोग आये थे ग्रहन स्थनान करने के लिए कुर्चेत्र में समयन्त पंचक नाम था उसका और ब्रिजवासी गए थे और उनको जब पता जलाए क्रिश्ण आये है तो अधिक उत्सा से अधिक संख्या में वह आ गए थे तो उस दिन रत पे क्रिश्ण बलराम और शुभद्रा ये लोग बिराजवान थे और द्वारिका के लिए प्रस्थान कर रहे थे तब तक ब्रिजवासी आये ओले क्रिश्ण अब आप बिर्द्नामन के बहुत नजदीक है तो फिर पे आप बिर्द्नामन चलिये हैं और उन्होंने घोडों को रस्य निकाल दिया और खुद जो है वो रस्य पकड़ा कि हम लोग लेके चलेंगे तो वही सेन है यहां कि यह प्रमफरा जगनादपुरी की है जगनादपुरी में जो है वही है कि वो जो में मंदीर है वो जो है द्वारिका को प्रस्तुत करता है अश्वरे भावबाई कुंठ का और रथ रथ है उस पर विराजमान है जगनादवाल उसवद्रा और वहां रशे लगे हैं और व्रिजवासी खीश की व्रिजवासी नतलब कृष्णी के भाक्त इसलिए वहां देखेंगे यहां बरोडा में भी जो रथ यात्रा निकलती है हमारे इसकान मंदिर से वहां भा होर्टर लगा दो अटेक्ट लगा लगा लेकिन प्रेम है ब्रहक्ती बाति नडवा序ं लेकर जाएंगे तो भकती बातो के प्रणरशीत करता है भागवान सच्चितानंद है इसलिए पड़ प्रवान में कहा गया सच्चितानंद रूपाय भी स्वत प्रत्याद है ते बहुतप नहीं हो शकती है तो जल के असनान से भगवान विमार नहीं हो सकते हैं लेकिन भगवान की लीला है, और लीला कहता तो वो बीमार होते हैं, और वो जो समय अपने अंतरंग भक्तों को देना चाहते हैं, चिकित्सा पद्दती देखा जाए तो मूल रूप से अयुरवेद है, और अयुरवेद में कोई भी अगर व्यक्ति को बीमारी होती है, तो अय आधा बीमारी तो जस परहेज से ठीक होती है और काफी कुछ तो सरीर खुद अपने आप हिलिंग कर लेता है बेद जो है भगवान के मुख से निकला हुआ ज्ञान है और भगवान गीता में करते हैं कि यदयाद आचेरे स्रेष्ट अरजुन जो जो स्रेष्ट लोग आचरण करते हैं नीचे के लोग जो आनिवाई है उसको फालो करते हैं तो मुझो कुछ करने कहा सकता ने लेकिन कि दर्मंतरी भगवान क्या उतार है तो इसले भगवान भी वो आचरन से प्रदरसित करते हैं तो मंदिर जब प्रशाशनों लोग बताएंगे कैसे कैसे क्या करना आप उनसे थोड़ा दुख तो होगा छमा चाहते हैं क्या करें लेकिन हम सब जानते हैं परिस्थिती